सरोकार।
महासमुंद में पीएम 27 जनवरी को छात्रों से होंगे रूबरू, पीएम मोदी परीक्षा में करेंगे चर्चा। कोंडागांव में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती, कोंडागांव पुलिस अधिकारियों ने मनाई जयंती। कोंडागांव में कांग्रेस के खिलाफ फंडमुंशी संघ ने खोला मोर्चा, मुख्यमंत्री के नाम कलेक्ट्रेट को ज्ञापन सौंपा। रायपुर में विधानसभा में नहीं पारित हुआ आरक्षण, राज्यपाल ने दिया बयान। पामगढ़ में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जारी, तीसरी बार शामिल हुई कांग्रेस नेत्री पुष्पा पाटिल। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है chattisgarh की खबरों का, रुख करते हैं खबर की ओर। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा जारी है। वहीं कांग्रेस नेत्री पुष्पा पाटिल भारत जोड़ो यात्रा में तीसरी बार शामिल हुई। इस दौरान पदयात्रा में मोहन मरकाम और chattisgarh की प्रभार कुमारी शैलजा के साथ साथ चली। बता दें कि राहुल गांधी से प्रथम बार भेंट होने पर अपना परिचय देते हुए chattisgarh प्रदेश के विषय में सामान्य चर्चा हुई। ये जानकार है कि मैं chattisgarh से हूँ, बेहद प्रसन्न हुए। पुष्पा पाटिल ने कहा कि लाखों लोगों की भीड़ और इतने बड़े जन सैलाब के बीच उनसे मिल पाना गौरव की बात है। प्रधानमंत्री छात्रों के मन से परीक्षा का भय मिटाने के लिए परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम चला रहे हैं। वहीं इस कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री छात्रों व शिक्षकों से संवाद कर उन्हें अच्छे अच्छे टिप्स देते हैं। आगामी 27 जनवरी को परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम के तहत प्रधानमंत्री छात्रों व शिक्षकों से संवाद करेंगे। इसी कड़ी में आज भारत के 500 केंद्रीय विद्यालयों में परीक्षा पे चर्चा के तहत 25 मंत्रों पर चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। 25 मंत्रों में परीक्षा एक उत्सव और उल्लास से मनाएं। परीक्षा आपकी अभी की तैयारियों की है। केंद्रीय विद्यालय महासमुंद में विभिन्न स्कूलों के 100 बच्चों ने चित्रकला प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। छात्रों का कहना है कि इस प्रतियोगिता में भाग लेकर अच्छा लगा और प्रधानमंत्री की ये एक अच्छी पहल है। वहीं स्कूल के प्राचार्य का कहना है कि बच्चों के मन से परीक्षा के भय को हटाना इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। गौरतलब है कि प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान पाने वाले छात्रों को पुरस्कृत किया जाएगा।
मेरा नाम अनुभव है। इसका मुख्य उद्देश्य है एक तो बच्चों में सृजनात्मक क्षमता है उसका प्रदर्शन, और उसके पीछे भी एक बड़ा उद्देश्य है कि बच्चों में जो एग्जाम का फियर है, जो परीक्षा का भय है, वो खत्म हो और उसके प्रति जागरूकता फैले। आज हमारे विद्यालय को नोडल सेंटर बनाया गया है। ऐसे देश भर में 500 केंद्रीय विद्यालय को नोडल सेंटर बनाया गया है, जहां पे 100 से ज्यादा बच्चे इस प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं। और इस प्रतियोगिता की जो थीम है वो 25 थीम है, जो माननीय प्रधानमंत्री जी की बुक है एग्जाम वॉरियर, उसमें जो उन्होंने 25 मंत्र दिए हैं उन मंत्रों पर आधारित है ये प्रतियोगिता चित्रकला। इसमें 1 से 5 स्थान तक आने वाले बच्चों के लिए अच्छे स्तर की कुछ पुस्तकें हैं जो हमारे केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से उपलब्ध कराई गई हैं, वो उनको दी जाएंगी।
मनेन्द्रगढ़ जिले के सबसे बड़े खान नर्सिंग होम पर प्रशासन, पुलिस और स्वास्थ्य विभाग का छापा पड़ा है। इस कार्रवाई के बाद सोनोग्राफी कक्ष को सील कर दिया गया है। यहां जांच के दौरान अनियमितता पाई गई थी। लाइसेंस की वैधता समाप्त होने के बावजूद PCNDT act के उल्लंघन को लेकर प्रशासन ने कार्रवाई की है। नर्सिंग होम के पास 2020 तक का ही लाइसेंस था। पिछले 2 सालों से बिना लाइसेंस के इस नर्सिंग होम में सोनोग्राफी की जा रही थी। बताया जा रहा है कि जब नर्सिंग होम के संचालक ने लाइसेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन किया था, तब स्वास्थ्य अमला हरकत में आया। इसके पहले स्वास्थ्य विभाग को 2 साल तक आंखें मूंद कर बैठा हुआ था। बता दें कि निरीक्षण टीम के साथ स्थानीय अनुविभागीय अधिकारी, राजस्व अनुविभागीय अधिकारी, पुलिस, स्वास्थ्य विभाग, सीएमओ और माफ कीजिएगा CMHO और DPM निरीक्षण स्थल पर मौजूद रहे। खबर सक्ती से है, जहां जिले में राखड़ पाटने का अवैध कारोबार थमने का नाम नहीं ले रहा है, चाहे वह निजी भूमि हो या सरकारी जमीन। राखड़ के सौदागर लगातार क्षेत्र में जनप्रतिनिधियों से संपर्क बनाकर गांव के ही तालाब में राखड़ डाल रहे हैं। मामला जैजैपुर ब्लॉक के ग्राम पंचायत भात माहुल का है, जहां जनप्रतिनिधियों द्वारा अवैध लाभ कमाने ट्रांसपोर्टर से मिलकर गांव के तालाब में अवैध राखड़ डंप करने का कारोबार चल रहा है। आपको बता दें, वर्तमान में जिस तालाब को पाटा जा रहा है उसमें वर्ष 2005 व 2010-2020 में मनरेगा के तहत गहरीकरण किया गया था। सरकार द्वारा लाखों रुपए खर्च करके मनरेगा रोजगार गारंटी के कार्य में पूर्ण किया गया था।
मनरेगा के तहत अगर कार्य किया गया तो उसकी वस्तुस्थिति की जांच की जाएगी। अगर जो भी है प्रतिवेदन तहसीलदार से मांगता हूँ और उसमें अगर इलीगल होगा तो कार्रवाई की जाएगी।
कब तक हो जाएगी सर कार्रवाई, उसमें कब तक जाएंगे आप?
प्रतिवेदन जैसे ही मिलता है तुरंत कार्रवाई की जाएगी।
शक्ति जिले के कलेक्ट्रेट नूपुर राशि पन्ना व MP MR Ahire ने गणतंत्र दिवस की तैयारियों को लेकर कलेक्ट्रेट परिसर मैदान का निरीक्षण किया है। निरीक्षण के दौरान गाड़ियों की पार्किंग, बैठक व्यवस्था, मंच संचालन, मार्च फास्ट, बैरिकेडिंग और अन्य व्यवस्थाओं का जायजा लिया और संबंधित अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। साथ ही मैदान की मार्किंग को देखते हुए मंच को जल्द से जल्द तैयार कराने के भी निर्देश दिए गए। कलेक्ट्रेट ने कहा कि व्यवस्था में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं आनी चाहिए। इस दौरान SDM Rajni Bhagat, additional SP Gayatri Singh मौजूद रहीं। खबर गरियाबंद से है, जहां विश्राम गृह छुरा के प्रांगण में स्वर्गीय उमेश राजपूत की 12वीं पुण्यतिथि मनाई गई। स्थानीय पत्रकारों साथियों ने स्वर्गीय राजपूत के छात्राचित पर पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। पत्रकार स्वर्गीय राजपूत गरियाबंद जिले के छुरा के निवासी थे, जिन्हें उनकी निवास पर शाम के समय 23 जनवरी 2011 किसी अज्ञात व्यक्ति द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसकी जांच अभी तक चल रही है। मामला न्यायालय में लंबित है, लेकिन अपराधी आज भी कानून के गिरफ्त से बाहर है। पत्रकार स्वर्गीय उमेश राजपूत के छोटे भाई परमेश्वर राजपूत न्याय पाने में हाईकोर्ट में याचिका में दायर कर सीबीआई जांच की मांग की थी और सीबीआई ने कुछ वर्षों तक जांच भी किया, लेकिन न्याय अभी तक नहीं मिला है।
पत्रकार उमेश राजपूत की उनके निवास स्थान पर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उसी की याद में हर वर्ष 23 जनवरी को पत्रकार साथियों के द्वारा श्रद्धांजलि सभा का आयोजन कर श्रद्धांजलि दिवस मनाया जाता है। आज इस अवसर पर सभी पत्रकार साथी इकट्ठा हुए थे और फूलमाला अर्पित कर 2 मिनट का मौन धारण किए और इस प्रकार प्रतिवर्ष यह कार्यक्रम संपन्न होता है। हालांकि यह मामला भी कोर्ट में लंबित है और हमें पूरा विश्वास है कि माननीय न्यायालय के द्वारा इसमें हमें न्याय मिलेगा और जिस दिन न्याय मिलेगा उसी दिन हम सभी की उमेश राजपूत को सच्ची श्रद्धांजलि होगी।
भारत की आजादी के महानायक आजाद हिंद फौज का गठन करने वाले नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती के अवसर पर अखिल भारतीय भूतपूर्व सैनिकों के द्वारा भारत माता प्रतिमा के समक्ष नेताजी सुभाष चंद्र बोस के छायाचित्र पर माल्यार्पण और उन्हें नमन किया गया। वहीं इस कार्यक्रम में कोंडागांव अनुविभागीय पुलिस अधिकारी निमितेश सिंह परिहार, डीएसपी रूपेश कुमार और थाना प्रभारी भीमसेन यादव, भारत स्काउट समेत कई लोग उपस्थित रहे। इस अवसर पर एसडीओपी निमितेश सिंह परिहार ने कहा कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भारत की आजादी के लिए क्रांति का बीज युवाओं में बोया था। वहीं जिलाध्यक्ष सूरज यादव ने कहा कि उनके नारों ने भारत की आजादी की लड़ाई को नई ऊर्जा और स्वतंत्रता भारत का सपना साकार हो गया।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती मनाई जा रही है। इस अवसर पर अखिल भारतीय भूतपूर्व सैनिक संघ एवं पुलिस के हमारे अधिकारीगण उपस्थित रहे हैं।
अखिल भारतीय पूर्व सैनिक सेवा परिषद कोंडागांव के द्वारा आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती, जिसे हम पराक्रम दिवस के रूप में जानते हैं, आज मनाया गया, जिसमें हमारे स्काउट के सर भी उपस्थित रहे। और आज ये 127वीं जयंती हम मना रहे हैं, जिसमें नेताजी ने अपने स्वतंत्रता सेना की लड़ाई में पूरे देश में जितने युवा थे सबसे साहस से और उनके द्वारा पूरे देश को आज़ाद करवाया गया।
खबर कोंडा गांव से है, जहां जिला लघु वनोपज फंड मुंशी कर्मचारी संघ ने जिला कार्यालय पहुंचकर सरकार को वादा याद दिलाने के लिए मुख्यमंत्री के नाम कलेक्ट्रेट को ज्ञापन सौंपा है। फंड मुंशी संघ जिला अध्यक्ष रतन सिंह नाग ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि कांग्रेस की सरकार ने घोषणा किया था कि हमारी सरकार आने पर 10 दिन के अंदर फंड मुंशियों का कमीशन छोड़कर 1000 रुपए प्रति माह मानदेय देंगे।
मेरा नाम है श्री रतन सिंह नाग और मैं तहसील केशकाल जिला कोंडागांव जिला अध्यक्ष हूँ, जो फड़मुंशी संघ का। और आज हम कलेक्टर महोदय जी को ज्ञापन देने जा रहे हैं। जो हमारी मांगे हैं ये जन घोषणा में किया गया था और हम कार्य करते 88-89 से आ रहे हैं, जो कि आज घोषणा के बावजूद हमको नहीं मिल पा रहा है। कमीशन दिया जा रहा है, कमीशन भी नहीं के बराबर है।
chattisgarh के गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में स्कूल जा रही 12वीं एक छात्रा से युवक ने छेड़छाड़ की है। लड़की ने विरोध किया तो युवक ने उसे मारपीट कर दी। इसके बाद छात्रा अपने घर पहुंची और परिजनों को बताया कि परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है और मामले में आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बता दें, मामला गौरेला थाना क्षेत्र के खोडरी चौकी का है।
गौरेला थाने में एक रिपोर्ट आई कि एक बच्ची जो कि 12th class में पढ़ती है और स्कूल जा रही थी, उस दौरान साइकिल से स्कूल जाने के दौरान उसे एक आरोपी जो है उसने मोटरसाइकिल में पीछा किया और उसको रोक करके उसके साथ छेड़छाड़ की, जिसमें थाने में रिपोर्ट आने पर तत्काल उसमें पीड़िता जो है उसका बयान लिया गया और एफआईआर किया गया धारा 354 के उपधाराओं के तहत और आरोपी की गिरफ्तारी कर ली गई है और उसे आज जुडिशल रिमांड में भेजा जाए।
सरायपाली पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने बलात्कार के फरार आरोपी को झारखंड से गिरफ्तार किया है। ये मामला 14 नवंबर 2022 को पुलिस में दर्ज करवाया गया था, जिसमें पुलिस ने आरोपी के विरुद्ध धारा 366, 376 IPC 4 POCSO act के तहत अपराध पंजीकृत किया था। पुलिस ने बताया कि आरोपी प्रेमलाल चौहान ने नाबालिग लड़की को शादी का प्रलोभन देकर जबरदस्ती शारीरिक संबंध बनाया, जहां पुलिस द्वारा सूझबूझ से आरोपी को रांची झारखंड में घेराबंदी कर धर दबोच लिया गया।
प्रार्थी दासती चौहान ने थाना आकर रिपोर्ट दर्ज कराया कि उसकी नाबालिग पुत्री को गांव का ही एक युवक है जो शादी का प्रलोभन देकर दैहिक शोषण किया है। प्रार्थी की रिपोर्ट पर थाना सरायपाली में आरोपी प्रेमलाल चौहान के विरुद्ध अपराध क्रमांक 479/22 धारा 366, 376 भादवी और 4 पाक्सो के एक्ट के तहत मामला पंजीबद्ध कर विवेचना किया जा रहा था। जिस घटना दिनांक से आरोपी फरार था, जिसका पता चला कि वह जो है दीगर प्रांत रांची झारखंड में छुपा हुआ है। सूचना मिलने पर तत्काल पुलिस टीम बनाकर रांची झारखंड रवाना हुए और वहां पहुंचकर आरोपी को पकड़ा गया। नाम पूछने पर उसने बताया कि प्रेमलाल चौहान, पिता आत्माराम चौहान, उम्र 26 वर्ष, निवासी दुलारपाली, थाना सरायपाली का रहने वाला है तथा उसने अपना अपराध स्वीकार किया, जिसे हिरासत में लेकर थाना लाया गया। आज उन्हें न्यायिक रिमांड पर भेजा जा रहा है।
सरायपाली पुलिस ने अवैध महुआ शराब पर बड़ी कार्रवाई करते हुए 3 अलग अलग प्रकरण में कुल 300 लीटर महुआ शराब जब्त किया है। साथ ही आरोपियों से 2 मोटरसाइकिल भी जब्त कर लिया है। पुलिस ने यह अलग अलग कार्रवाई बैतपाली रोड के किनारे कुटेला ओवरब्रिज के नीचे ग्राम बालसी पुल के पास की है। पुलिस ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर ग्राम बैतपाली रोड किनारे साकिन वार्ड नंबर 7 ताजनगर थाना सरायपाली से 100 लीटर हाथ भट्टी महुआ शराब को जब्त किया गया है।
पुलिस को बीते कुछ दिनों से क्षेत्र के अलग अलग क्षेत्र में भारी मात्रा में शराब तस्करी होने की सूचना मिल रही थी। सूचना मिलने पर पता चला कि ताजनगर झिलमिला के कुछ युवक जो है भारी मात्रा में अवैध शराब लेकर आ रहे हैं। पुलिस द्वारा सूचना मिलने पर अलग अलग दिशा में टीम रवाना किया गया। कोटेला ओवरब्रिज के पास, बालसी रोड के पास और बैतपाली रोड के पास 3 युवकों को अवैध शराब के साथ पकड़ा गया, जिनसे कुल रकम पकड़े गए आरोपियों का नाम दीपक नाग, परवेज खान और शेख अनवारुद्दीन है और उनसे कुल 300 लीटर अवैध शराब जब्त किया गया है और 2 मोटरसाइकिल जब्त किया गया है।
पामगढ़ ब्लॉक के ग्राम पंचायत सिल्ली के सरपंच लक्ष्मी राधे साहू के खिलाफ पंचों ने अंधविश्वास प्रस्ताव की मांग को लेकर पामगढ़ एसडीएम को ज्ञापन सौंपा है। पंचों ने बताया कि ग्राम पंचायत सरपंच लक्ष्मी राधे साहू तानाशाही रवैया अपना रही हैं। उनका कहना है कि पंचायत बैठक में सरपंच से आय व्यय व पंचायत मद की जानकारी मांगने पर जानकारी नहीं दी जाती है। सरपंच द्वारा 14वें व 15वें वित्त की राशि का दुरुपयोग किया जा रहा है। पंचों ने सरपंच द्वारा मनमाने तरीके से कार्य करने से सभी पंच नाराज है। गांव में हुए किसी भी कार्य के लिए कितना खर्च आया पूछने पर सरपंच द्वारा उचित और संतुष्टिपूर्ण जवाब न देकर आवेशात्मक शैली में बात किया जाता है। इन्हीं विषयों को लेकर 15 पंचों ने पामगढ़ एसडीआरएम के तंबोली के पास जाकर अविश्वास प्रस्ताव लाने का ज्ञापन सौंपा है।
हमारे जो सरपंच है लक्ष्मी साहू, उसके द्वारा काम नहीं करने के संबंध में लेकर आए हैं, उसके लिए अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए हैं सभी पंच।
हम लोग ग्राम दिल्ली से हमारे सरपंच है लक्ष्मी साहू, उसके अविश्वास प्रस्ताव को लेकर सभी पंच यहाँ उपस्थित हुए हैं।
पामगढ़ तहसील क्षेत्र के ग्राम पंचायत कमरीत के आश्रित ग्राम देवरघाटा के ग्रामीण बड़ी संख्या में जिला कलेक्ट्रेट कार्यालय जांजगीर पहुंचे हुए थे, जिन्होंने कलेक्ट्रेट को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में उल्लेख किया है कि आश्रित ग्राम देवरघाटा को ग्राम पंचायत कमरीत से हटाकर अलग ग्राम पंचायत बनाया जाए। देवरघाटा से कमरीत की दूरी 3 किलोमीटर की है, जिसके कारण किसी भी कार्य के लिए परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मौजूदा समय में ग्राम देवरघाटा की जनसंख्या लगभग 1500 के करीब है तथा वोटरों की संख्या 850 है, लेकिन देवरघाटा से कमरीत की दूरी ज्यादा होने के चलते ग्रामीणों को कई प्रकार के स्थानीय समस्या के लिए आए दिन छोटे बड़े कामों के लिए जैसे राशन सामग्री आदि के लिए कमरीत पैदल जाना पड़ता है। ग्राम देवरघाटा पिछड़ा वर्ग एवं आदिवासी बाहुल्य गांव है। देवरघाटा ग्राम पंचायत बन जाने से ग्रामीणों को समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा।
ये देवरघट्टा एक कमरीत के अंतर्गत ग्राम पंचायत के अंदर आश्रित ग्राम है और देवरघट्टा के लगभग 100-150 लोग आज अपने गांव को सेपरेट पंचायत बनाने के नाम से जनदर्शन में आए हुए थे। एक्चुअली में जो प्रावधान है उसमें सेपरेट पंचायत बनाने के संबंध में जो है चुनाव के जस्ट पहले एक पंचायतों का परिसीमन होता है और पंचायतों के परिसीमन के तहत ही जो है उसमें कार्रवाई होती है कि कितनी आबादी क्या है उसको देख करके हम लोग उनके आवेदन पत्र कार्रवाई करेंगे। गांव वालों को संतुष्ट करके भेजा गया है। दूसरी एक समस्या उनकी ये भी थी कि नदी से उन लोगों को पानी लेने के संबंध में तो इरिगेशन वालों को जांच करने के लिए कहा गया है कि अगर नदी में पर्याप्त पानी है और उन लोग अगर पानी सिंचाई के लिए कुछ पानी अगर मांग करते हैं तो उसमें विधिवत जो है कार्रवाई करेगा।
सीसीआई में कार्यरत एक्सपर्ट सिक्योरिटी सर्विस में गार्ड को ड्यूटी के दौरान हार्ट अटैक से मौत हो गई।
जब इसकी जानकारी परिजनों को हुई तो परिजनों ने जमकर हंगामा काटा और शव का पोस्टमार्टम नहीं होने दिया। बता दें, परिजन एक्सपर्ट सिक्योरिटी के तरफ से किसी भी अधिकारी के नहीं पहुंचने पर परिजनों ने चक्का जाम कर दिया। घटना की सूचना अकलतरा थाना प्रभारी ओपी कुर्रे एवं तहसीलदार जयश्री पट्टे मैडम को हुई, जिस पर मामले को तत्काल संज्ञान में लेते हुए उन्होंने सीसीआई के अधिकारियों को बुलाया और बात की, जिस पर सीसीआई के अधिकारियों द्वारा मृतक के परिवार को शासकीय सुविधाओं का लाभ दिलवाने की बात कही गई। तब जाकर आंदोलन समाप्त हुआ। प्रदेश के जगह जगह से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका अपनी 6 सूत्रीय मांगों को लेकर रायपुर में महाधरना प्रदर्शन करने जा रही थी, जिसे शासन प्रशासन के निर्देश पर जगह जगह पुलिस के द्वारा धरना स्थल न पहुंचने पर उसके लिए रोका गया था। इसी सिलसिले में आज पामगढ़ के अंबेडकर चौक ससहा रोड पर सुबह पामगढ़ पुलिस के द्वारा अपनी मांगों को लेकर आंदोलन करने जा रही सैकड़ों की संख्या में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं को रोका गया था, जिसके बाद सभी कार्यकर्ता एवं सहायिका लोगों ने 10 मिनट के लिए सड़क पर धरने पर बैठ गई। बता दें, पुलिस के समझाने के बाद धरने पर बैठे कार्यकर्ता एवं सहायिकाओं को छोड़ा गया। रायपुर में विधानसभा से आरक्षण विधेयक पारित हुए लगभग 50 दिन हो चुके हैं। आरक्षण के फैसले पर राज्यपाल अनुसुईया उइके का बड़ा बयान सामने आया है। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि आरक्षण का अभी मार्च तक इंतजार करना पड़ेगा। आरक्षण विधेयक पर अभी तक हस्ताक्षर नहीं हुए हैं। अकलतरा में महाराज गुहा निषाद जयंती और महासभा का आयोजन किया गया। इस आयोजन के कार्यक्रम में मुख्य अतिथि आबकारी एवं उद्योग कैबिनेट मंत्री समेत कई मंत्री मौजूद रहे। केवट समाज के लोगों ने मंत्री का स्वागत किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कवासी लखमा ने कहा कि प्रदेश के भूपेश सरकार द्वारा मछली बोर्ड का गठन किया गया है और केवट समाज के लोगों को किसान का दर्जा दिया गया है।
धन्य हो गया जो राम भगवान को गंगा पार करने वाला निषाद समाज के राजा थे। उस जयंती में मैं माला पहनाया, उस जयंती में आशीर्वाद मिला, मैं धन्य हो गया। लेकिन हमारे इस कार्यक्रम में बहुत ही बातें हुई। हमारे जो chattisgarh सरकार का योजना को जनता तक पहुंचाने का काम किया। हिंदुस्तान का पहला सरकार है 10,000 रुपया कर्जा माफ करने वाला, 2640 रुपये में धान खरीदने वाला।
जांजगीर चांपा में नाबालिग से दुष्कर्म करने का मामला सामने आया। आपको बता दें कि आरोपी नाबालिग को जबरदस्ती मोटरसाइकिल पर बैठा कर ले गए और सुनसान जगह ले जाकर नाबालिग से दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। इसके बाद आरोपी ने जान से मारने की धमकी भी दी। नाबालिग ने इसकी सूचना पुलिस को दी। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
जगह खेत पर ले जाकर दुष्कर्म किया है की रिपोर्ट पर थाना बलौदा में धारा 376 506 भादवी के तहत एवं 4 पॉक्सो एक्ट के तहत अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। तत्कालिक कार्रवाई करते हुए श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय के दिशा निर्देशा में रात्रि में जो आरोपी किशन मंजारे भागने के फिराक में था, जिसे साइबर सेल की विशेष टीम के द्वारा तथा बलौदा पुलिस की टीम के द्वारा घेराबंदी कर पकड़ा गया है। आज दिनांक को।
आज के लिए chattisgarh की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
राजनीति से जुड़ी हर एक खबर पर होगी हमारी नजर।
न कोई शोर शराबा, न कोई एजेंडा।
जिम्मेदारों से करते हैं तीखे सवाल।
जनता के मुद्दों का रखते हैं ख्याल हम। पक्ष और विपक्ष के बीच निष्पक्ष खड़े हैं हम। निष्पक्ष और निडरता के साथ बात करते हैं हम, क्योंकि prime TV है हम।
चाणक्य की कूटनीति।